तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Online Pathshala में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तराखंडसामान्यज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, कुमाऊं मंडल के चंपावत एवं बागेश्वर जिलों की स्थापना कब हुई? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है उन्नीस सौ सत्तानबे को। 28 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानबे को स्थापना हुई थी चंपावत और बागेश्वर जिलों की। इन दो जिलों के अतिरिक्त गढ़वाल मंडल के एक और जिले की स्थापना भी इसी समय हुई थी, जो कि है रुद्रप्रयाग। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल क्षेत्र में किस अवसर पर भेला भेला नृत्य किया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है दीपावली। दीपावली के अवसर पर गढ़वाल क्षेत्र में भेला भेला नृत्य किया जाता है। यह नृत्य सामूहिक नृत्य होता है जिसमें स्त्री पुरुष समान रूप से भागीदार होते हैं और ये नृत्य रात को किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण उरेडा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में स्थित है अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण का मुख्यालय। इसका मुख्य उद्देश्य है सौर ऊर्जा को प्रोत्साहन देना। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा निदेशालय स्थित है। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है श्रीनगर। श्रीनगर में स्थित है उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा निदेशालय और श्रीनगर पौड़ी जनपद में स्थित है और यहाँ पर हेमवंती नंदन बहुगुणा केंद्रीय विश्वविद्यालय भी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं की लक्ष्मीबाई किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है जिया रानी। जिया रानी को कहा जाता है कुमाऊं की लक्ष्मीबाई। जिया रानी कत्यूरी सम्राट, जिन्हें कि पिथौरा शाही कहा जाता है, जिनका वास्तविक नाम है प्रीतम देव, उनकी रानी थी। अगला क्वेश्चन है, एक सेर में कितने ग्राम होते हैं? एक सेर में ग्रामों की संख्या होती है 500 ग्राम, यानी आधा किलो। तो जो ये सेर है ये एक प्राचीन मापन प्रणाली है गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र की, और जो एक सेर होता है एक धातुनुमा एक ग्लास होता है। अगला क्वेश्चन है, बछेंद्री पाल के एवरेस्ट, बछेंद्री पाल ने एवरेस्ट कब फतेह किया था? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ चौरासी को बछेंद्री पाल ने एवरेस्ट पर्वतारोहण किया था और इसी पर्वतारोहण के पश्चात इन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, श्रीदेव सुमन की मृत्यु कब हुई थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है जुलाई 1944 को। जुलाई 1944 को हुई थी श्रीदेव सुमन की मृत्यु। और ये जो इनका गांव है टिहरी, वो गांव है जौल गांव से ये संबंधित है। इनका जन्म वहां पर हुआ था और 84 दिन की भूख हड़ताल के पश्चात 25 जुलाई 1944 को श्रीदेव सुमन का देहांत हो गया था। अगला क्वेश्चन है, बाबा मोहन उत्तराखंडी किस स्थान पर शहीद हुए थे?
चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है बेनीताल। बेनीताल में शहीद हुए थे 2004 में बाबा मोहन उत्तराखंडी, जो कि उत्तराखंड राज्य आंदोलन के प्रमुख क्रांतिकारी थे और इनका मुख्य उद्देश्य था गैरसैंण को राजधानी बनाना, इसके लिए उन्होंने आंदोलन किया था। अगला क्वेश्चन है, शिल्पकार सुधारणी सभा का गठन किसके द्वारा किया गया था? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है खुशीराम आर्य। खुशीराम आर्य द्वारा किया गया था शिल्पकार सुधारणी सभा का गठन। अगला क्वेश्चन है, हिमालय पुत्र की उपाधि से किसे विभूषित किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद बल्लभ पंत को हिमालय पुत्र की उपाधि से विभूषित किया गया था। यह उपाधि उन्हें प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने प्रदान की थी। गोविंद बल्लभ पंत को उन्नीस सौ सत्तावन में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक किसने लिखी थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है भक्त दर्शन। डॉक्टर भक्त दर्शन ने लिखी थी गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक। और जो भक्त दर्शन थे उन्होंने कर्मभूमि अखबार का प्रकाशन भी किया था, जो कि एक साप्ताहिक अखबार था। अगला क्वेश्चन है, गुमानी पंत किस टिहरी नरेश के दरबार में भी कवि थे? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह जो गढ़ नरेश थे उनके दरबार में भी जो गुमानी पंत थे वो भी कवि रहे थे, लेकिन गुमानी पंत जो थे वो वास्तविक कवि थे। गुमान पंत एक राजा थे काशीपुर के, उनके दरबारी कवि थे, लेकिन कुछ समय वो सुदर्शन शाह के दरबार में भी रहे थे। सुदर्शन शाह टिहरी रियासत के पहले नरेश थे। अगला क्वेश्चन है, किसके सुझाव पर ऑल इंडिया रेडियो का नाम आकाशवाणी किया गया था? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत प्रमुख छायावादी कवि हुए हैं। उनके सुझाव पर ऑल इंडिया रेडियो का नाम आकाशवाणी किया गया और सुमित्रा नंदन पंत को ही पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हिमवंत कविता संग्रह किस कवि की प्रमुख रचना है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है चंद्र कुंवर बर्तवाल। चंद्र कुंवर बर्तवाल भी मुख्य छायावादी कवि हुए हैं और इनकी प्रमुख जो कविता है वो है हिमवंत कविता संग्रह। अगला क्वेश्चन है, डोला पालकी आंदोलन के प्रणेता कौन थे? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है जयानंद भारती। जयानंद भारती डोला पालकी आंदोलन के प्रणेता थे। डोला पालकी आंदोलन मुख्यतः सुवर्ण दुल्हों के समान अधिकार प्राप्त करने के संबंध में था।
अगला क्वेश्चन है, श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना किसने की थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है स्वामी मनमथन। स्वामी मनमथन ने की थी भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना। टिहरी में एक स्थान है वहां पर अंजलि सेन, जहां पर स्वामी मनमथन द्वारा 1977 में की गई थी भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री प्राप्त करने वाले उत्तराखंड के पहले वैज्ञानिक थे। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है नीलांबर पंत। नीलांबर पंत को पद्मश्री प्राप्त हुआ था, वो उत्तराखंड के पद्मश्री प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति थे और इस साथ वे इसरो में वैज्ञानिक भी थे। अगला क्वेश्चन है, सरला बहन ने किस आश्रम की स्थापना की थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है लक्ष्मी आश्रम। लक्ष्मी आश्रम की स्थापना की गई थी गांधी जी की शिष्या सरला बहन द्वारा। ये लक्ष्मी आश्रम स्थित है अल्मोड़ा में और जो सरला बहन थी उनका जो वास्तविक नाम था वो था कैथलीन हाइलमन। अगला क्वेश्चन है, गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है 1986। 1986 को गौरा देवी को प्रथम वृक्ष मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये चिपको आंदोलन की प्रमुख प्रणेता थी। तो दोस्तों आज हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किए। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And finally thanks for watching.